भारत देश में ऐसी कितनी ही शांदार कहानिया हैं। वो अपने आप अपने विकास के लिए एक दूसरे के गाइड बन गए क्योंकि वो बस द्वार थे। तब आप देखते हैं आपका भाग या खुद को उस दिशा में विवस्थित करना शुरू कर देता है। भारत में ऐसी कितनी ही शांदार कहानिया हैं कि इस तरियां कैसे दिव विदर्शी बन गएं। वस यूँ ही अपने पतियों के प्रती समर्पित होकर क्योंकि उन्होंने उसे एक आदनी की तरह नहीं देखा। भारत में ये एक प्रता रही है, आप ये बेशक जा चुकी है। पहले वो पती को स्वामी कहती थी। और वो भी इस पर खरा उतरता था। इसके लिए आपसी सहयोग चाहिए। तो जब चीजें ऐसी होती थी, तो शुरुवात में हॉर्मोन्स होते हैं, वो हरकत में आते हैं, अपना काम करते हैं, भावनाएं होती हैं, वो भी सक्री होकर अपना काम करती हैं। उसके बाद आप अपने पती को पार जाने के एक द्वार की तरह देखती हैं। और क्योंकि हर किसी को किसी ना किसी तरह की आध्यात्मिक ट्रेनिंग मिला करती थी, यह वो समय था। तो वो अपने विकास के लिए एक दूसरे के गाइड बन जाते थे। और जादातर अधिकतर ऐसी विवस्था से हजारों महिलाएं दिविदर्शी बन गई, पुरुष नहीं बनें। क्योंकि वो बस द्वार थे। जो द्वार से गुजरते हैं, वो कहीं पहुँच जाते हैं, पर द्वार कहीं नहीं पहुँचता। द्वार वहीं रह जाता है, लोग आते हैं, जाते हैं, है की नहीं। भारत में ऐसे कितने ही शांदार एक्जाम्पल हैं, कि इस त्रियां कैसे दिविदर्शी बन गई, बस इसलिए क्योंकि उनकी भावना एक ही दिशा में थी, बस एक ही दिशा में। ये पल को भी बदली नहीं। देखे, जैसी शिक्षा आपको दी गई है, उसका स्वभाव ही ऐसा है, आप मानते हैं कि आप अपना मन किसी चीज पर फोकस्ट रख सकते हैं, पर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, है की नहीं। हेलो, क्या आप अपने मन को मुझ पर, या अपने पती पर, या अपनी पत्नियां बच्चों पर, या अपने भगवान चाहे जो हो उस पर फोकस्ट रख सकते हैं, या आप अपने बिजनेस या पैसे कोी ले लिजए, क्या आप 2400 गंटे अपने मन को पूरी तरह फोकस्ट तो अगर आप अपनी बुद्धी को ट्रेनिंग देना चाहें कि ये ऐसे रह पाए, कि ये लंबे समय तक एक ही चीज़ पर टिकी रह सके, तो ये बहुत बढ़िया होगा, पर इसमें बहुत महनत लगेगी. लेकिन आपकी भावनाएं ऐसा कर सकती हैं. आपके जीवन में ऐसे मौके आएं हैं, जब आपकी भावनाएं किसी से बड़ी मजबूती से जुड़ गएं, तब 24 गंटे, बस वो ही वो है न, ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है. तो बुद्धी की तुलना में आपकी भावनाएं ज़ादा सक्षम हैं. मैं बस या आपको आहिस्ता से कहने की कोशिश कर रहा हूँ. हलो, इस ओके हैं न, औरते कहेंगी ओके, उनके लिए आसान हैं. पुरुष कश्म कश्म हैं, क्या? चाहे आप आदमी हो या औरत, या आपके लिए सच है, इस पर गौर करके देखेगा. हो सकता है, आपका प्रेम फोकस्ट ना हो, पर आपका घुस्सा फोकस्ट होता है. वो भी एक भावना ही है. अगर आप तापमान पर या तीव्रता पर ध्यान दें, अपने जीवन के कितने पलों में आपको ऐसे विचारा हैं, जो कि गर्मा गर्म तीव्रता के साथ जल रहे थे. पर आपने ऐसी भावनाय महसूस की हैं, है न? हलो? अपनी बुद्धी की तीव्रता को जटका देकर चढ़ाने की तुलना में, अपनी भावना की तीव्रता को जटका देकर चढ़ाना ज़ादा आसान है, क्योंकि पहले वाले में बड़ी मेनत लगती है. बुद्धी की तीवरता को बनाए रखने के लिए बहुत सारा काम करना पड़ता है आध्यात्म के रास्ते पर समस्या बस यही है आप ऐसे फोकुस्ट है फिर आप देखते हैं आपका भाग ये खुद को उस दिशा में विवस्थित करना शुरू कर देता है फिर आप ऐसे हो जाते हैं कभी आप वैसे हो जाते हैं तब भाग ये अविवस्थित होने लग जाता है आप मैंसे हर किसी ने जिसने Upper Engineering Program किया है कभी न कभी ये अनभव किया होगा कि जब आप कारिकरम में आये अचानक ऐसा लगा कि आपको अपनी जीवन का रास्ता मिल गया है बूम पर फिर आप में धीरे धीरे खुद का ध्यान भटका लिया और ये बिखर गया आपको समझना होगा कि रास्ता थै कर लेने के बाद आपको रास्ते पर टिकना पड़ेगा अगर आपको उड़ना है तो अगर आप ऐसे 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 करेंगे वैसे भी हम सब इधर ही जा रहे हैं हलो नहीं सब सोचते हैं कि वो ऐसे जा रहे हैं उसका कोई सबूत नहीं है नीचे जाने का सबूत है हाँ या न आपके पास कोई सुबूत है कि आप उपर जा रहे हैं? नहीं, पर इसका सुबूत है कि आप नीचे जरूर जाएंगे हाँ, अगर आप उनमें से हों जो मंगल पर दफन होने का खर्चा उठा सकते हैं नहीं, नहीं, धर्ती को आपकी जरूरत है भले ही जन्दा रहते हुए आप काम के नहीं, पर मरने के बाद धर्ती को आप अच्छे लगते हैं हाँ, वागई, धर्ती माता आपको वापस पाना चाहती हैं प्लीज, इसके लिए उन्हा मना मत कीजेगा जब हमने कहा कि भक्ती ही वो रास्ता है तो लोग सोचते हैं कि भक्ती यानी मंदिर जाना, चर्च या मस्जिद जाना लोग सोचते हैं कि भक्ती यानी धर्म नहीं, नहीं, नहीं भक्ती यानी आप अपनी भावनाओं को ऐसे विवस्थित कर रहे हैं कि ये पूरी तरह से आपके लिए काम करें पूरी तरह क्योंकि सिर्फ और सिर्फ भावना में रहते हुए, सिर्फ भावना के पलों में ही आपने अपनी सबसे भीतरी मिठास को चखा है, जिसे आप मैं कहते हैं, ऐसा है कि नहीं है, कि आपने बुद्धी की मदद से इसको कभी छुआ है, दुनिया में ऐसे बहुत ही कम लोग बुद्धी से उस मिठास को चूपाते हैं, आप में से अधिकतर लोगों ने सिर्फ भावना में रहकर अपने जीवन के उस मिठास को जाना है, है ना, हाँ, आपकी जिंदिगी के सबसे खुबसुरुत पल भावना के पल है, है ना, वो शायद टिक ना पाएं हो, वो मैनेज ना कर पाएं हो, क्योंकि आपकी भावनाएं, आपका भीतरी माहौल बाहरी दुनिया का घुलाम है, और मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें, कि दुनिया में कोई भी पूरी तरह से बाहरी माहौल को मैनेज नहीं कर पाता है, हम इसे कुछ हद तक मैनेज कर सकते हैं, कभी ये हमारे हिसाब से चलता है तो कभी ये हमारे हिसाब से नहीं चलता है की नहीं? हलो? कभी-कभी ये हमारे हिसाब से चलता है हम चाहते हैं कि ये हमारे हिसाब से चले पर ये हमेशा हमारे हिसाब से नहीं चलता पर हमारा भीतरी माहौल हमारे इसाब से चलना चाहिए, हमेशा, क्योंकि यह हमारा है लोग कभी आपके काम आएंगे, कभी आपके खिलाफ हो जाएंगे, कभी आपको इग्नोर कर देंगे ऐसा होता है न, चाहिए आपका बहुत बड़ा लव अफैर ही क्यों न चल रहा हो भले ही आपका बहुत बड़ा लव अफैर ही क्यों न चल रहा हो कभी आपके साथ बड़े अच्छे रहते हैं, कभी आपको इग्नोर करते हैं और कभी वो आपको बड़ा परिशान कर देते हैं। या नहीं तो भक्ति का मतलब है अपने भीतरी महाल को ऐसे विवस्थित करना कि आपका भावनात्मक आयाम हमेशा आपका साथ दे, आपके खिलाफ नहों। और इसके लिए आपको इसे वहां बांध कर छोड़ देना होगा। भाग ये फिक्स हो जाएगा। मने आपको एक कहानी ज़रूर सुनाई होगी। एक बुढ़े योगी थे जो वेलेंगिरी की पहाडियों तक पहुँचे। ये वेलेंगिरी पहाणियां इशा योग सेंटर इन ही वेलेंगिरी पहाडियों की तलहटी में हैं। ये मुश्किल चड़ाई है। करीब 5,800 फीट उपर खड़ी चड़ा ही है। वो 80 साल से जादा के थे। वो धीरे धीरे चड़ते वे उपर पहाड़ी पर जाना चाहते थे। क्योंकि वहाँ उपर एक पवित्र स्थान है। जो दुकानदार वहाँ बैठा करते हैं। ये बेवकूफ कभी उपर पहाड़ पर नहीं चड़े। वो वहीं तलहटी में बैठकर बिजनस करते हैं। तो चोटी मोटी चीज़ें बैठते हैं, कुछ खाने की चीज़ें, कुछ बीड़ी और तंबाखो और ये सब चीज़ें। वहाँ बैठे बैठे बीड़ी पीते पीते, वो इस योगी को देखकर बोले। ओए, बुले आदमी, तुम्हें पता हैं, ये पहाड़ी कितनी उची है। हम भी वहाँ उपर नहीं गए हैं। तुम्हें लगता है, तुम्हारे जैसा बूला, ये पहाड़ चड़ पाएगा। योगी ने उनकी तरफ देखा और कहा, मुस्कुराते हुए कहा। देखे, मैंने पहले ही अपना दिल वहाँ उपर रख दिया है। बाकी शरीर अपने आप पीछे पीछे चला जाएगा। आप मेरी जिंदा मत कीजे। मेरा दिल पहले से ही वही है। मैं भी पहुँची जाओंगा। जहां आपका दिल है, आप वहाँ कैसे भी पहुँची जाएंगे। है ना? हाँ? तो यह होता है, अपनी भावनाओं के इस्तिमाल से अपने भीतरी माहौल को संभालना। यानि आप अपना दिल वहाँ फिक्स कर दीजे। और उसमें कोई बदलाव मत कीजे। वो पहले से ही वहाँ है। अब आप चाहें यहाँ देखें, वहाँ देखें, चाहें जो भी करें, आपका दिल आपको उसी तरफ खींचता रहेगा। अबलाव मत कीजें पुल अबलावلفthing गभाण झालेव देखें शव्यक्ष आपको परकाण बेखें पुल यूबलाव प्राइब कर दो